दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं विभिन्न खेल और उनके मैदान माप। देखिए, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बन गया है और एग्जामिनर दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछ रहा है हर एक एग्जाम में। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। टॉप 26 क्वेश्चन को मैं आपको कवर कराऊंगा इस वीडियो में। आप 26 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर पहले से जानते थे, आप कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर भी बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कबड्डी महासंघ के हिसाब से कोर्ट का माप कितना होता है? यानी कि कबड्डी महासंघ के हिसाब से दोस्तों कबड्डी जो कोर्ट होता है उसका माप कितना होता है, जल्दी बताइए। जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा कमेंट बॉक्स में बता देना। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 13 मीटर इंटू 10 मीटर, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है भाई। दूसरा क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल फेडरेशन के अनुसार बास्केटबॉल कोर्ट का माप कितना होता है, जल्दी बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा लंबाई 28 मीटर और चौड़ाई 15 मीटर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, लंबाई 28 मीटर और चौड़ाई दोस्तों कितनी, 15 metre. Very very important mark कर लेना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बास्केटबॉल पोल की ऊंचाई कितनी होती है? जो बास्केटबॉल का पोल होता है दोस्तों ये वाला, इसकी ऊंचाई कितनी होती है? क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, डी हो जाएगा, 10 फीट की होती है। और ये क्वेश्चन भी आपका SSC GD में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन आता है कि शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? दोस्तों शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर रहेगा शतरंज बोर्ड में दोस्तों 64 वर्ग होते हैं, 64, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, टेबल टेनिस कोर्ट का साइज क्या होता है? यह भी पूछा जा चुका है भाई, टेबल टेनिस कोर्ट का साइज कितना होता है? पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल लंबाई होती है दोस्तों 274 सेंटीमीटर और चौड़ाई होती है 152.5 सेंटीमीटर। तो ये आपको याद रखना है टेबल टेनिस कोर्ट के बारे में। और यहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब ये आप मार्क कर लेना, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बन सकता है। देखिए हमारा ऑफर दोस्तों समाप्त हो चुका है वैसे तो, और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF आज आपको ये वन फिफ्टी रुपीज़ में मिल रही होगी। ये मैंने गलती से कल की स्लाइड लगा ली। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग इस, अ, PDF को हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी ऑन रखना ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए छठा क्वेश्चन है, बैडमिंटन में नेट की जमीन से ऊंचाई होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताइए। देखिए बैडमिंटन में दोस्तों नेट की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? तो राइट आंसर इज 1.59 मीटर, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 7 है, हॉकी में पेनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मारा जाता है? हॉकी में पेनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मारा जाता है? सातवां क्वेश्चन।
राइट आंसर रहेगा दोस्तों आठ गज से, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ आता है, खो खो मैदान में कितनी क्रॉस लेंस होती है? तो ये आपको बताना है दोस्तों। ये वाले होते हैं ना, ये क्रॉस, ये कितनी होती है, जल्दी बताइए दोस्तों। खो खो मैदान में कितनी होती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एट होती है, यानी कि डी राइट आंसर। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस खेल मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है दोस्तों? सबसे बड़ा किस खेल मैदान का आकार होता है? क्वेश्चन नंबर नाइन, बिल्कुल सही आ, इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा आपका दोस्तों पोलो का, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, ओलंपिक खेलों में तैराकी के स्विमिंग पूल में कुल कितने ले, आ, लेन होते हैं? देखिए हर प्रकार से क्वेश्चन को मैंने कवर करने की कोशिश की है, जहां जहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं। बड़ी मुश्किल से क्वेश्चंस कलेक्ट होते हैं। अगर आपको सेशन अच्छा लगता है दोस्तों, आपका एक सेकंड लगता है लाइक करने में, तो इस काम को जरूर कर दिया करें। मतलब हम आपके लिए मतलब दोस्तों घंटों घंटों की मेहनत, कई कई दिन की मेहनत लेकर आते हैं और आपका एक सेकंड लगता है लाइक करने में और शेयर करने में, आप वो नहीं कर पाते हो। कई बार बड़ा दुख होता है इस चीज़ को जान करके। राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, ओलंपिक खेलों में दोस्तों तैराकी के स्विमिंग पूल में कितने लेन होते हैं? तो right answer is eight, B हो जाएगा, इसमें भी एट होते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, क्रिकेट खेल में पॉपिंग क्रीज की माप होती है। तो पॉपिंग क्रीज दोस्तों ये वाली होती है, ये ठीक है ना, स्टंप से जो नेक्स्ट वाली जो क्रीज होती है उसको बोलते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा। राइट आंसर है दोस्तों चार फुट की होती है वो, केवल चार फुट की। तो राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, शतरंज के एक बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? आई थिंक ये तो हो गया, चौंसठ होते हैं, ये तो हो गया, रिपीट हो गया, कोई नहीं। पोलो के मैदान का आकार होता है, पोलो के मैदान का आकार होता है। अभी पोलो का दोस्तों मैदान हमने देखा कि सबसे बड़ा होता है, पोलो के मैदान का आकार होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा 270 मीटर से 180 मीटर, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, मैराथन दौड़ की दूरी होती है। देखिए मैराथन दौड़ की दूरी होती है 26 मील 385 गज, तो राइट आंसर सी रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, पूर्ण आकार के गोल्फ के मैदान में कितनी संख्या में होल्स होते हैं? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, आ, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका 18 होते हैं दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज 18, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है। ये क्वेश्चन भी अभी आपका SSC GD में पूछा गया था। तो फुटबॉल में दोस्तों गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है कितनी?
राइट आंसर रहेगा दोस्तों 7.32 मीटर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा 7.32 मीटर भाई। अगला क्वेश्चन आता है, हॉकी के मैदान में आ, गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो गोल पोस्ट की चौड़ाई भी पूछा जाता है आपसे। राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? 3.66 मीटर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 है, क्रिकेट के पिच की लंबाई कितनी होती है? क्रिकेट के पिच की लंबाई कितनी होती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा क्रिकेट के पिच की लंबाई कितनी होती है? 20.12 मीटर, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 19 है दोस्तों, क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद की परिधि होती है। क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद की परिधि कितनी होती है? तो राइट आंसर इज 22.4 सेंटीमीटर से लेकर के 22.9 सेंटीमीटर तक। तो राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19 का याद रखना इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 20 है, क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद का वजन होता है। दोस्तों वेट भी पूछा जाता है। तो राइट आंसर रहेगा 159.9 ग्राम से लेकर के 163 ग्राम तक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, लॉन टेनिस में प्रयुक्त गेंद का वजन होता है। लॉन टेनिस में प्रयुक्त गेंद का वजन होता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? Fifty six point seven gram से लेकर के 58.5 ग्राम तक, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी रहेगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है दोस्तों, याद रखना। बाईसवां क्वेश्चन आता है, क्रिकेट में भूमि से स्टंप की ऊंचाई कितनी होती है? स्टंप की ऊंचाई भी पूछी जाती है। तो स्टंप की ऊंचाई दोस्तों कितनी होती है? 27 inch. Right answer is C, ये आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्रिकेट में बल्ले की अधिकतम अनुमत लंबाई कितनी होती है? तो बल्ले की दोस्तों बताइए। राइट क्वेश्चन रहेगा 38 इंच, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 24 है, मैराथन दौड़ में कितनी दूरी तक दौड़ना होता है? दोस्तों अगर किलोमीटर में बात की जाए तो 42.915 किलोमीटर, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, 25 है, बैडमिंटन के कॉर्क का जो कॉक होती है दोस्तों उसका वेट कितना होता है, वजन कितना होता है? तो राइट आंसर इज ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों 4.74 से लेकर के 5.51 ग्राम तक, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई।
अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ जो कि एक टेस्ट क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो से। वैसे मैंने इसी वीडियो में इस क्वेश्चन को कवर भी करा दिया है। तो शतरंज के एक बोर्ड में दोस्तों कितने वर्ग होते हैं? दो बार कवर कराया भाई। अगर अभी भी आप इस क्वेश्चन का आंसर गलत करते हैं तो ये आपकी भारी मिस्टेक रहेगी। जल्दी से आंसर बता दीजिए इस क्वेश्चन का और अपना स्कोर भी बताइए, 25 में से आप लोग कितना स्कोर कर पा रहे हैं। और दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली जो हमारी मास्टर PDF है इसको आप परचेज कर सकते हैं, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, चलिए thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और इसी प्रकार से मैं आपके लिए बहुत सारी टॉपिक वाइज वीडियोस लेके आ रहा हूँ। आप प्लेलिस्ट से भी पढ़ सकते हैं, प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। हर टॉपिक पर आपको वीडियो मिल जाएगी Onlytopstudy चैनल पर। Thank you so much.